नमस्ते, मैं हूं आचार्य प्रतिष्ठा। याददाश्त खराब हो जाना, चीज़ें रख के भूल जाना, बात करते करते किसी का नाम ना याद आना, ये बड़ी आम समस्या हो गया है और उसके बहुत सारे कारण हैं, यानी जेनेटिक तो होते ही हैं, साथ में ये जो हम गैजेट्स यूज़ करते हैं ना आजकल, ये उसका एक बहुत बड़ा कारण है। बहुत एक्सेस ऑफ गैजेट यूज़ से भी हमारी याददाश्त खराब होने लगती है। लेकिन आप अगर नियमित रूप से योगाभ्यास करें तो अपनी याददाश्त को बेहतर कर सकते हैं। कैसे, मैं बताऊंगी आपको, लेकिन उससे पहले आज का योग विचार। स्मृति और विस्मृति दोनों वरदान हैं। बिल्कुल सही सुना आपने, स्मृति और विस्मृति दोनों वरदान हैं। अगर परमात्मा ने हमें स्मृति या विस्मृति दोनों में से एक भी चीज़ नहीं दी होती तो हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है।
कौन सी
वो आसान सी योग की क्रियाएं हैं जिनका नियमित अभ्यास करके आप अपनी याददाश्त को बेहतर कर सकते हैं। आइए जानते हैं।
सबसे पहले हम खड़े होकर करेंगे विभक्त हस्तपादासन। विभक्त मीन्स मॉडिफाइड। हस्तपादासन सभी लोग नहीं कर सकते, इसलिए हम मॉडिफाइड हस्तपादासन करें जो सभी कर सकते हैं। पैरों को कंधों की चौड़ाई में खोल लेना, नॉर्मल ब्रीदिंग के साथ सामने की ओर झुकना, गर्दन को, हाथों को बिल्कुल ढीला छोड़ देना। Let the blood flow towards your skull. यथा सामर्थ्य रुकना, धीरे धीरे से वापस आ जाना, हाथों को आपस में मिला लेना, शरीर को ढीला छोड़ देना। तीन से चार बार तक आप इसे रिपीट कर सकते हैं। साथ ही हम करेंगे रेखा गति का अभ्यास। रेखा गति के लिए एड़ी पंजे मिला करके सीधे खड़े हो जाना, हाथ आपकी थाइस पर चिपके रहेंगे, आंखें बंद कर लेना ईमानदारी के साथ, यानी आंखें थ्रू आउट प्रैक्टिस बंद रहेंगी। एक एक स्टेप आगे बढ़ना ऐसे कि दायां पैर आगे गया तो दाईं एड़ी बाएं पंजे को छू जाए, बायां पैर आगे गया तो बाईं एड़ी दाएं पंजे को छू जाए। गति के साथ रेखा को मेंटेन करना है, इसीलिए इसका नाम है रेखा गति। दस स्टेप्स आगे की ओर बढ़ना और फिर दस स्टेप्स इसी लाइन को मेंटेन करते हुए पीछे की ओर आना। ऐसा करते समय आपको डिसबैलेंस में अनुभव होगा, आपको लगेगा आप गिर सकते हैं, तो अपने आप को नियंत्रित रखते हुए इसको करना है। चार से पाँच बार तक आप इसे रिपीट कर सकते हैं। हाथों को मिला लें, पैरों को खोल लें, शरीर को ढीला छोड़ दें।
क्रियाओं का नियमित अभ्यास करिए, लेकिन जाने से पहले हमारे घरेलू नुस्खे ज़रूर लेते जाएं। अगर आपको भी लग रहा है कि आपकी याददाश्त खराब हो रही है और किसी भी आयु वर्ग के हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ विद्यार्थियों को ही अच्छी याददाश्त की आवश्यकता होती है, हर आयु वर्ग को अच्छी याददाश्त की आवश्यकता है, तो आप बच ले लीजिए। और जिस प्रकार से कुछ लोग टॉफ़ी चूस लेते हैं या पता नहीं क्या-क्या चूसते रहते हैं, वो ना करके आप बच को मुंह में डाल लीजिए और दिन में दो बार इसको चूस लीजिए। शंख पुष्पी का सेवन आप कर सकते हैं। एक ग्लास गाय के दूध में अगर आप एक चम्मच आलमंड ऑयल यानी बादाम का तेल मिला करके पीते हैं तो ये भी आपकी याददाश्त को बेहतर करता है। और अखरोट का जो आकार है वो आपके दिमाग जैसा है, तो ये आपकी बौद्धिक क्षमताओं को बढ़ाता है, आपकी याददाश्त को बेहतर करता है। अपनी डाइट में अखरोट को ऐड कीजिए। बस ये छोटे-छोटे से काम यदि आप करेंगे, मोबाइल से, गैजेट से दूर रहेंगे, प्रकृति के साथ समय बिताएंगे और हमारा कार्यक्रम देखते रहेंगे तो निश्चित रूप से आपकी याददाश्त बेहतर होगी, आप स्वस्थ रहेंगे, मस्त रहेंगे, व्यस्त रहेंगे और किसी परेशानी से नहीं त्रस्त रहेंगे।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.